दोस्तों कंगना रनोत अपनी फिल्म मनी करनिका को लेकर चर्चा में बनी हुई है उनकी इस फिल्म में सखलता के मीटे स्वात के साथ विवादों का कड़वा भोट भी किया है इस फिल्म के अलावा कंगना एक और चीज को लेकर चर्चा में रही है और वे है अपने एक्स बॉइफरेंट रितिक रोशन की विज़ा से हाल ही में इंडिया टुडे कॉंकलेव में उन्होंने रितिक का नाम लिए बिना उन पर निशाना साधा कंगना ने यहां कहा कि वो मुझे से कहते हैं कि वो मुझे पहचानते नहीं मेरे साथ दो फिल्मों में पांस साल तक काम करने के बाद वो कहते हैं कि मुझे जानते नहीं मैं जानना चाती हूँ कि है कैसे मुम्किन है पहले अनुराग बासू की फिल्म काइट्स में दो साल तक काम किया उसके बाद क्रिस में तीन साल तक काम करने के बाद वो कह रहे हैं कि पहचालते नहीं आपको बता दे कि कंगना और इतिक के बीच वी वाद को तीन साल बीच चुके हैं लेकिन कंगना की इन बातों से लगता है कि वह अब तक इस मामले से बाहर नहीं आ पाई है वहीं कंगना के वर्ब फ्रंट की बात की जायतों गया जल्द ही डारेक्टर अस्विनी अयर तीवारी की फिल्म पंगा में नजार आएंगी इसके लाव है एक्टर सुराजकुमार राओ के साथ फिल्म मैंटल में क्या में भी मुख्य भूमिका में नजार आएंगी तो दोस्तों ऐसी ही और मसालेदार और चटपटी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करें और वीडियो को लाइक और सेयर करतें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यावाद